So welcome back to my YouTube channel and season two हम लोग स्टार्ट कर चुके हैं, जहाँ पे हमने चैप्टर स्टार्ट किया था applications of Newton's laws of motion, जिसमें हमने static friction and kinetic friction cover कर चुके हैं। आज जो हम स्टार्ट करने वाले हैं वो है strings and springs. Video start करने से पहले एक क्वेश्चन आप सभी के लिए, क्या ऐसा पॉसिबल है कि मैं कहीं 10 न्यूटन का फोर्स लगाऊं और उसका इफेक्ट मुझे 20 न्यूटन का मिले? क्या ऐसा किया जा सकता है? या मैं 10 का लगाऊं मुझे 50 का मिल जाए, 10 का लगाऊं 15 का मिल जाए, मतलब बेसिकली हम फोर्स को इंक्रीज क्या हम कर सकते हैं? और इस क्वेश्चन का आंसर आपको वीडियो के एंड तक जरूर मिल जाएगा। तो चलिए करते हैं शुरू। तो देखिए, समझने की कोशिश करते हैं कि रस्सी में जब भी हम रस्सी को खींचते हैं तो क्या होता है। तो फॉर एग्जांपल हमने एक रस्सी को बांधा किसी ऑब्जेक्ट से और उसको हम खींच रहे हैं, अपनी तरफ खींच रहे हैं, ओके। या एक रस्सी हमने ली, दोनों को, दोनों एंड को पकड़ के रस्सी को खींच रहे हैं। जैसे ये रस्सी हमने ली, दोनों के एंड को पकड़ के हम ऐसे खींच रहे हैं इस तरफ विथ सम force T, ठीक है। तो अगर आप किसी भी रस्सी के एक किसी भी छोटे से मास को देखेंगे तो आप ये जानेंगे कि इस तरफ भी कुछ फोर्स यहाँ पे लग रही होती है जिसको हम बोलते हैं tension force. रस्सी के अंदर जो भी हम फोर्सेस जो उसमें जनरेट होती हैं उसको जनरली हम tension force से डिनोट करते हैं। तो यहाँ पे भी इस तरफ भी tension force टी लग रही होगी, मतलब किसी भी अगर पॉइंट पे देख लूँ, इस पे भी देखूं तब भी दोनों तरफ टी टी लग रही हो, जो ऑलवेज बैलेंस में रहेंगे अगर रस्सी ये मूव नहीं कर रही है तो। तो ये होता है tension force जो कि हम रस्सी के अंदर देखते हैं। अब at a given point in the string the tension pulls equally to the left and to the right, जो कि मैं आपको दिखा चुका हूं। मतलब किसी भी पॉइंट पर अगर आप देखोगे तो राइट साइड में भी tension force टी ही लग रही होगी, लेफ्ट साइड में भी टी लग रही होगी, दोनों इक्वल होंगी मैग्नीट्यूड में। So let us understand it with an example. So हम लोगों ने क्या किया, एक रोप ली, उसके एक एंड को तो हमने सीलिंग पर अटैच कर दिया और दूसरे एंड को हमने एक बॉक्स से अटैच कर दिया जिसका वेट आप लोग ले लो 100 केजी, ओके। एंड जो ये रोप है इसका भी कुछ वेट है, ले लो 2 न्यूटन इसका वेट है, एंड ये यूनिफॉर्म है। यूनिफॉर्म का मतलब क्या होता है कि अगर आप आधी रस्सी की बात करेंगे तो आधी रस्सी का जो वेट होगा वन, वो 1 न्यूटन होगा, अगर आप वन फोर्थ रोप की बात करेंगे तो उसका वेट कितना होगा, पॉइंट फाइव न्यूटन होगा। ये होता है यूनिफॉर्म का मतलब। अब देखिए हमने तीन पॉइंट कंसिडर करे हैं। पॉइंट नंबर वन जहाँ पे रस्सी को अटैच किया गया बॉक्स पे, point number two mid rope का, और point number three at the top of the ceiling. Okay, आपको ये बताना है इस पॉइंट पे जो टेंशन होगा T one, T two, T three, क्या ये आपस में इक्वल होंगे या डिफरेंट होंगे? पॉज करो और सोचो। देखिए एक्चुअल में क्या होगा, तीनों के तीनों जो टेंशन है वो डिफरेंट होंगे। क्यों? क्योंकि जो ये रोप है ये वेटलेस नहीं है, इसका कुछ वेट है टू न्यूटन। तो देखिए अगर मैं इस पॉइंट पे बात करूं टी वन का, अगर मैं ये फ्री बॉडी बन-, बॉडी डायग्राम बनाऊं इस बॉक्स का, तो यहाँ पे कुछ वेट लग रहा है नीचे और कुछ tension force लग रही होगी टी ऊपर की तरफ, और इस पॉइंट पे हमने टी वन ली है, राइट। तो देखिए इस, इस पॉइंट पे जो टेंशन की जो वैल्यू होगी टी वन वो इक्वल हो जाएगी डब्ल्यू के by using Newton second law of motion. अब देखिए एट पॉइंट टू की अगर मैं बात करूं, देखो टू पॉइंट पे जो रोप को कितना वेट संभालना पड़ रहा है, एक तो ये बॉक्स का वेट संभालना पड़ रहा है, प्लस में जो ये खुद का उसका रस्सी का वेट है, आधी रस्सी का वेट कितना है वन न्यूटन, इसको ये भी तो संभालना पड़ रहा है। इस पॉइंट पे देखूं तो टी टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी हंड्रेड, दिस इज न्यूटन है एक्चुअली में, केजी नहीं है, मास नहीं है, न्यूटन हमने वेट लिया हुआ है, तो हंड्रेड न्यूटन प्लस वन न्यूटन, तो ये कितना हो जाएगा वन हंड्रेड वन न्यूटन। तो मतलब इस पॉइंट पे टेंशन ज़्यादा है। अगर आप टॉप मोस्ट पॉइंट पे बात करूं तो देखिए टॉप मोस्ट पॉइंट पे रस्सी को, रोप को कितना वेट संभालना पड़ रहा है, एक तो इस बॉक्स का वेट टी थ्री की बात करूं तो इस बॉक्स का वेट हंड्रेड न्यूटन प्लस इस पूरी रस्सी का वेट कितना है two newton, so plus two newton, जो कि कितना हो गया वन हंड्रेड टू न्यूटन। तो जो टेंशन है ये पॉइंट टू पॉइंट वेरी कर रही है। लेकिन आप कह सकते हैं, अभी तो आप कह रहे थे कि जो टेंशन होती है वो दोनों तरफ इक्वल रहती है, बिल्कुल इक्वल रहती है। देखो ये कहा था मैंने एट अ पॉइंट, अगर आप किसी भी पॉइंट पे, इस पॉइंट जैसे इस पॉइंट पे अगर आप देखेंगे तो इधर और इधर जो टेंशन दोनों तरफ लग रही होगी, इस, इस छोटे से मास के ऊपर अगर आप देखोगे तो वो दोनों इक्वल ही होंगी, वो अलग नहीं होंगी। लेकिन पॉइंट टू पॉइंट मतलब इसके थोड़ा सा ऊपर जाओगे तो टेंशन बढ़ जाएगी, इसके थोड़ा और ऊपर जाओगे तो टेंशन बढ़ जाएगी, क्योंकि जो रोप है वो वेटलेस नहीं है, इसलिए। ठीक है, तो ये पूरा कॉन्सेप्ट था, अ, tension force के ऊपर। सो, अभी तक हमने ये जाना कि जो टेंशन है वो पॉइंट टू पॉइंट वेरी कर रही है, ओके। लेकिन यहाँ पे अगर रोप का मास थोड़ा कम होता तो जो ये tension force के जो डिफरेंस है वो भी थोड़ा कम होता। अगर मैं रोप का जो मास है वो उसको निग्लेक्ट कर दूं तो क्या मैं कह सकता हूं कि जो tension force at point one वो बराबर हो जाएगी tension force at point two और tension force at point three, मतलब इक्वल हो जाएंगे। अगर मैं कंसिडर कर लूं कि ये जो, अ, रोप है ये मासलेस है, और जो कि मैं कर भी सकता हूँ। देखो अगर आप डिफरेंस देखें, अगर मैं इसको कंसिडर कर लूँ मासलेस, तो क्या डिफरेंस आएगा, 1 न्यूटन का तो कम हो गया यहाँ पे, यहाँ पे 2 न्यूटन का फर्क पड़ेगा। तो अगर मैं 100 न्यूटन को 1 न्यूटन से कंपेयर करूँ, नेग्लिजिबल ही है। तो जो मैं ये ले रहा हूँ ये वैलिड है, ये चीज़ें हम ले सकते हैं, इसको हम कंसिडर कर सकते हैं कि यार 1 न्यूटन 100 न्यूटन के सामने कुछ भी नहीं है। तो हम लोग जनरली जितने भी हम क्वेश्चंस आगे देखने वाले हैं, हम ये मान के चलते हैं कि जो रोप है वो मासलेस होती है, और मासलेस होने के कारण जो ये, अ, tension force है एट पॉइंट 1, 2 एंड 3 ये इक्वल होती है। और अगर, अ, हमें क्वेश्चन में दे रखा है कि वो मासलेस नहीं है, तब हम कंसिडर नहीं कर सकते, अदरवाइज हम लेके चलते हैं कि वो मासलेस है। ओके, सो चलिए अब समझने की कोशिश करते हैं कि ये Pulley string system बहुत ही इंपॉर्टेंट क्यों होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल जो चीज़ हमने अज्यूम कर रखी है, पहली चीज़ तो ये कि जो ये पुली है ये हम लोगों ने लिया है आइडियल पुली। अब आइडियल पुली क्या होता है, जो कि फ्रिक्शनलेस है और मासलेस है। मैं लिख देता हूँ no mass and no friction, इसको बोलेंगे आइडियल पुली। इसके कारण क्या होता है, हमने जो एजम्पशन ली इसके कारण क्या हुआ कि जो टेंशन रही रोप में थ्रू आउट द रोप वो टी ही रहेगी, वेरी नहीं करेगी। ओके, एंड सेकेंडली हमने रोप भी लिया हुआ है कि ये भी मासलेस है। अगर मासलेस नहीं होगा तो क्या होगा, वो हम पीछे जस्ट अभी देख के आए हैं। ओके, सो अब देखिए इस ये इंपॉर्टेंट, ये सिस्टम इंपॉर्टेंट क्यों है, हम हर जगह इस सिस्टम को पढ़ने वाले हैं। अब जितने भी आगे आप टॉपिक्स देखेंगे वहाँ पे कहीं ना कहीं आपको टॉपिक ये सिस्टम जरूर दिख जाएगा। तो देखिए इसका, इसका यूज़ क्या है। अगर आप यहाँ टेंशन देखेंगे, हाँ एक चीज़ और, अगर आपको किसी भी पॉइंट पे टेंशन दिखानी है, जैसे ये ऑब्जेक्ट है, यहाँ पे अपने रस्सी बाँध रखी है और यह कहीं कुछ यहाँ पे बाँध रखा है या इसको अटैच कर दिया सीलिंग पे, तो आपको टेंशन दिखानी है, डायरेक्शन क्या होगी, किसी भी पॉइंट पे दिखानी है तो it is always away from the body, मतलब इस डायरेक्शन में होगी टेंशन, हमें ऐसे ऐसे दिखाएँगे। अगर इस पॉइंट पे दिखानी है तो ये ऐसे दिखाएँगे। So this is the way in which we represent the direction of tension force. जैसे यहाँ पे दिखा रखा है, it is always away from the body, इधर इस तरफ लगेगी, इधर भी इधर टेंशन लग रही है, इधर टेंशन दिखा रहा दिखाएँगे तो ऐसे दिखाएँगे, इधर टेंशन टी, इधर टेंशन टी। ओके, देखिए इस सिस्टम की इंपॉर्टेंस समझिए। जो आइडियल पुली होता है, it changes the direction of tension in a string without changing its magnitude. अगर आप देखेंगे जो टेंशन है थ्रू आउट द रोप वो सेम ही है, T T T, every point, every point पे जो टेंशन है वो टी ही है, लेकिन उसकी डायरेक्शन चेंज हो रही है। देखिए इस पॉइंट पे टेंशन लग रही है इधर, और पुली के इस तरफ जो टेंशन लग रही है वो इधर लग रही है, हो गई डायरेक्शन चेंज। तो without changing the magnitude of the tension it changes the direction of the, uh, tension force. तो ये था इंपॉर्टेंस Pulley string system का। अब अपन लेने वाले हैं एक एग्जाम्पल, एक question based on Pulley system, जो कि आपको पूरा क्लियरफाई कर देगा कि हम ये सिस्टम हमेशा यूज क्यों करते हैं अपने बेनिफिट के लिए। तो चलिए देखते हैं एक question. So based on Pulley string system हम लोगों ने एक डिवाइस, अ, मैन्युफैक्चर किया जिसका नाम था ट्रैक्शन डिवाइस। अब इसका यूज क्या है? बेसिकली ये थ्री, अ, Pulley system है, आइडियल पुलीज है, एंड ये क्या करते हैं, जो टूटा हुआ हमारा पैर है उसको स्ट्रेट रखने में काम आता है ये डिवाइस। तो देखिए हो क्या रहा है, हमने कुछ, अ, मास यहाँ पे लटका दिया जिसकी वजह से इस पूरे स्ट्रिंग में टेंशन आ गई। ओके, और टेंशन क्योंकि आइडियल पुली हम लोगों ने मान के चल रहे हैं तो टेंशन जो हर पॉइंट पे रहेगी वो सेम रहेगी, तो लेट इट बी टी। इस पॉइंट पे भी टेंशन टी है, इस पे भी टी है और यहाँ पर भी टी है। ओके, और यहाँ पे भी टी है, हर जगह टी टी टी। हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है कि ये मास हम कितना रखें कि जो ये मिडल वाला पुली है, ये वाला पुली इस सोल पर 165 न्यूटन का फोर्स अप्लाई करे। अब ये फोर्स अप्लाई करेगा कैसे? With the help of this tension force. अब ये tension force कैसे वेरी करेगी? इस मास पे डिपेंड करेगा। मास जितना ज्यादा tension force उतनी ज्यादा। तो हम चाहते हैं कि जो ये मिडल वाला पुली है ये कितनी फोर्स लगाए, 165 न्यूटन फोर्स लगाए on to the sole of the foot. तो ये है क्वेश्चन। तो पहले खुद से ट्राई कीजिए, मास निकालने की कोशिश कीजिए, उसके बाद इसका सॉल्यूशन, अ, देखना। ओके, तो आई होप आप लोगों ने ट्राई किया होगा। तो चलिए शुरू करते हैं इसका सॉल्यूशन। तो देखिए ये डिग्री हम, ये जो एंगल है ये 40 डिग्रीज हमें दिया हुआ है। तो अगर इधर ये टेंशन टी लग रही है तो इसका कुछ कंपोनेंट वर्टिकल डायरेक्शन में भी आएगा और हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में भी आएगा। ऐसे ही जो ये नीचे की तरफ जो ये वाली टेंशन है ये इधर इसका कुछ कंपोनेंट आएगा और इधर कुछ कंपोनेंट आएगा। एक काम करते हैं, फ्री बॉडी डायग्राम अच्छे से यहाँ दिखा देता हूँ मैं। ये अपने पास पुली हो गया, इधर लग रही है ये टेंशन टी और इधर लग रही है ये टेंशन टी, दोनों सेम ही है क्योंकि आइडियल पुली है, अ, टेंशन सेम ही रहेंगी। ओके, सो इसका कंपोनेंट अगर मैं इधर लूँ तो एक आएगा टी कॉज, अ, 40 डिग्री और एक जो ये वाली टेंशन इसका भी कंपोनेंट इधर ही आएगा, ये हो जाएगा टी कॉज 40 डिग्री। ठीक है, अगर वर्टिकल डायरेक्शन में कंपोनेंट देखें तो ये होगा, अ, टी साइन 40 डिग्रीज और इधर भी हो जाएगा टी साइन 40 डिग्रीज। ठीक है, देखो वर्टिकल में तो फोर्सेस बैलेंस्ड है, हॉरिजॉन्टल में जो फोर्सेस हैं वो कितनी है, टू टी कॉस 40 डिग्री। और हम चाहते हैं कि जो ये नेट, जो टोटल फोर्स है वो किसके इक्वल होनी चाहिए, 165 न्यूटन के, क्योंकि जो, अ, मिडिल वाला पुली जो फोर्स लगा रहा है इस सोल पे वो होनी चाहिए 165 न्यूटन। तो क्या मैं इसको इक्वेट कर सकता हूँ 165 न्यूटन के? हमने क्या अप्लाई किया है, सिग्मा एफ एक्स जो है एक्स डायरेक्शन में, ये एक्स डायरेक्शन हम लोग लेके चल रहे हैं और ये वाई डायरेक्शन। तो सिग्मा जो एफ एक्स है वो 165 न्यूटन की हम लोगों ने इक्वेट कर दिया और कुछ नहीं किया। तो यहाँ से हम लोग क्या निकाल लेंगे, tension force टी की वैल्यू निकाल लेंगे, और एक बार टेंशन पता चल गई तो हम मास इजीली निकाल लेंगे by considering the free body diagram of this object. Okay, so tension T निकाल लेते हैं यहाँ से। सो टी की वैल्यू आ जाएगी 165 डिवाइड बाय 2 टाइम्स, uh, कोसाइन 40 डिग्री। अपना कैलकुलेटर निकालिए और इसकी वैल्यू निकालिए और इसकी वैल्यू आएगी 108 न्यूटन। ठीक है, अब हम इजीली जो है इसका मास निकाल सकते हैं। अगर मैं इस, अ, ऑब्जेक्ट की फ्री बॉडी डायग्राम को देखूं तो इधर ये टेंशन लग रही है टी और इधर ये लग रहा है एम जी नीचे की तरफ। ठीक है, तो क्लियरली, अ, जो नेट फोर्सेज हैं इन द, अ, वर्टिकल डायरेक्शन वो बैलेंस्ड है। इसका मतलब T equals to M G directly मैं लिख सकता हूँ। टेंशन हमें पता है, जी की वैल्यू हमें पता है, मास इजीली हम निकाल सकते हैं। तो मास आ जाएगा टी डिवाइड बाय जी। तो यहाँ से जो मास की वैल्यू आएगी, टेंशन हमें कितनी है, अ, 108 न्यूटन डिवाइड बाय जी कितना है 9.81। यहाँ से वैल्यू आ जाएगी 11.0 केजीज, अप्रॉक्सीमेटली इतनी वैल्यू आएगी। देखिए ये तो था क्वेश्चन, सिंपली हमने निकाल दिया, बट केवल मेरा मोटिव ये नहीं रहता है कि आपको क्वेश्चन सॉल्व करें बात वहीं खत्म हो जाए। इसकी मोटिव को समझिए, यहाँ पे फिजिक्स समझने की कोशिश करते हैं, हो क्या रहा है यहाँ पे। देखो आपने कुछ मास यहाँ पे लगाया जिसका मास था 11 केजी। अगर फोर्स देखो तो फोर्स कितनी लगाई आपने, अगर फोर्स, अगर मैं इसके, अगर इसका वेट देखें एम जी, तो ये कितना है, ये है 108 न्यूटन जो कि tension force के बराबर है। मतलब बेसिकली आपने इनपुट फोर्स कितनी दी, 108 न्यूटन लगाया, और आउटपुट में हमें जो मिडिल वाला पुली जो सोल पे लगा रहा है वो कितनी फोर्स लगा रहा है, 165 न्यूटन। मतलब हमने फोर्स को इंक्रीज कर दिया। फोर्स लगाई थी कम, 108 न्यूटन का ही वेट रखा था यहाँ पे, लेकिन इतनी सी फोर्स के कारण यहाँ पे जो फोर्स प्रोड्यूस हो रही है इस पुली पे वो हो रही है 165 न्यूटन। क्यों? क्योंकि जो नेट फोर्स है वो टू टी कॉस 40 डिग्री हो रहा है। अगर आप देखेंगे जो 2 टाइम्स ये टी कॉस 40 डिग्री है, ये ग्रेटर होता है tension force टी के। यहाँ देख सकते हो आप, टी की वैल्यू तो वन एट, वन ओ एट न्यूटन है और इसकी वैल्यू 165 न्यूटन है।
और जो ये डिवाइस है ये एक्चुअल में बनाया गया है, ये हम एक्चुअल में यूज करते हैं डॉक्टर्स इसको। मैं दिखाता हूँ आपको इस पिक्चर में, देखिए आप। तो देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पैर है टूटा हुआ है, हम चाहते हैं जो इस पे जो ये हमेशा स्ट्रेट रहे ऐसे, तो इधर ये कुछ फोर्स लगा रहे हैं, ये पुली अरेंजमेंट हम लोगों ने की हुई है। और यहाँ पे देखो ये है वेट, ये वेट हमने रखा हुआ है, इसके कारण यहाँ पे कुछ टेंशन लगेगी और इधर ये कुछ पुल करके रखेगा ताकि ये स्ट्रेट रहे पैर। तो जितने भी हम चीज़ें पढ़ रहे हैं फिजिक्स में वो ऐसे हवा में नहीं पढ़ रहे हैं, ये चीज़ें एक्चुअल में अप्लाइड की गई हैं तब हम लोग उसको जान पा रहे हैं। तो ये मेरा मोटिव था उस क्वेश्चन को, अ, सॉल्व करने का, ताकि आप ये प्रैक्टिकल एप्लीकेशन समझ पाएँ। तो मैं हमेशा ये कोशिश करता हूँ कि जितने भी क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करें उसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन ज़रूर देखें। और यही मेरा मोटिव है इस यूट्यूब चैनल को स्टार्ट करने का कि एप्लीकेशन, ये जो, अ, न्यूटन के जो लॉज हैं, डायरेक्शन ऑफ फोर्स है, ये सब आपको बहुत जगह मिल जाएँगे, हज़ारों यूट्यूब चैनल खुले हुए हैं। लेकिन मेरा मोटिव केवल इतना है कि हम लोग इसको प्रैक्टिकली समझ पाए कि ये कहाँ हम ये जो, जो न्यूटन के जो हमने ये पुली सिस्टम अरेंजमेंट हम ये स्ट्रिंग्स पढ़ रहे हैं, इसका यूज़ कहाँ हो रहा है, यहाँ यूज़ हो रहा है। तो ये मेरा मोटिव है। आशा करता हूँ आपको ये अब क्लियर हो गया होगा। जो स्टार्टिंग में मैंने क्वेश्चन पूछा था कि क्या हम एक न्यूटन फोर्स को, अ, 100 न्यूटन में क्या कन्वर्ट कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। अ, जैसे कि आ-, आप, आप गाड़ी चला रहे हैं, आपने एक हल्का सा पैर लगाते हैं पैडल के ऊपर, ब्रेक पैडल के ऊपर, और गाड़ी रुक जाती है। हल्की सी गाड़ी रुकने के लिए पता है कितने, करीब 1000 न्यूटन की फोर्स चाहिए होती है गाड़ी को रोकने के लिए। लेकिन आप हल्का सा कितना न्यूटन का फोर्स लगाया आपने, 10 न्यूटन का फोर्स लगाया हुआ अपने पैर से ब्रेक, ब्रेकिंग पैडल पे, और प्रोड्यूस कितना हो रहा है, 1000 न्यूटन, करीब 100 गुना बढ़ गया है। तो ये चीजें बिल्कुल की गई हैं, इसलिए हम लोग इसको डिस्कस करते हैं फिजिक्स में। तो ये सब कुछ था। अब मैं आपको एक क्वेश्चन देने वाला हूँ, एक आपका प्रैक्टिस क्वेश्चन समझ लीजिए, और जिसका आंसर आपको, अ, कमेंट में लिखना होगा। तो क्वेश्चन देखिए। सो ये है क्वेश्चन आप लोगों के लिए। तो हम लोगों ने एक ऑब्जेक्ट लिया जिसका मास था 1 केजी और इसको हमने स्प्रिंग बैलेंस पे, अ, अटैच किया, और जो वेट जो आया, जो यहाँ पे रीडिंग जो आ रही है वो आ रही है 9.81 न्यूटन। अब अगर हम सेम ऑब्जेक्ट को पुली सिस्टम में अरेंज कर दें, तब जो ये रीडिंग आएगी क्या वो 9.81 न्यूटन से ज़्यादा होगी, कम होगी या इक्वल होगी, ये आपको बताना है। टेकिंग दैट कि जो पुली है ये आइडियल है। तो ये है क्वेश्चन, इसका सॉल्यूशन आप कोशिश कीजिए, अ, कमेंट में लिखें। सो, इसी के साथ हम वीडियो का अंत करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में अपन जानेंगे स्प्रिंग्स एंड हुक्स लॉ के बारे में। So for the time being, goodbye.